What's up new faces, if you are an Apple user तो आपको अच्छी तरीके से पता होगा कि आपने जो एप्पल का प्रोडक्ट लिया है वो क्यों लिया है। कमेंट बॉक्स करके जरूर बताइएगा कि आपके पास एप्पल का कौन सा प्रोडक्ट है और आपने वो क्यों लिया, कब लिया। अगर आप मेरे से पूछेंगे तो मैंने सबसे पहले एप्पल का आईफोन लिया था शो ऑफ करने के लिए, और मुझे लगता है आज भी काफी लोग ऐसे होंगे जो एप्पल के जो भी प्रोडक्ट हैं वो सिर्फ शो करने के लिए लेते होंगे। लेकिन later on I genuinely realise कि एप्पल का जो इकोसिस्टम है वो बेहद ही कमाल का है। अगर आपके पास एप्पल के मल्टीपल प्रोडक्ट हैं तो मुझे ये समझाने की जरूरत नहीं है कि मैं किस इकोसिस्टम की बात कर रहा हूं, जिनमें से एक बहुत ही कमाल का फीचर है जिसे हम मिरर कास्टिंग के नाम से जानते हैं। इजीली एंड्रॉइड में भी हो सकता है, लेकिन एप्पल का जो मिरर कास्टिंग है वो जेन्युइनली बहुत ही सीमलेसली काम करता है, जो कि एप्पल में किया जाता है सिर्फ केबल के थ्रू। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसे software के बारे में जिसके थ्रू आप विदाउट वायर मिरर कास्टिंग कर सकते हैं अपने एप्पल प्रोडक्ट्स का, वो भी life time free licence की software के साथ। सो नमस्कार, Adaab, Satsriakaal, Jai Hind. This is Vijay Singh Rajput. Thank you so much guys for tuning into Dreamy Struggler. Lets Praarambh.
All right, और सबसे पहले चलते हैं गूगल गुरु की शरण में, टाइप करेंगे 5K player. सबसे पहले लिंक पर आपको क्लिक कर देना है जो कि 5K player की ऑफिशियल वेबसाइट है। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते ही आपके पास विंडोज़ और मैक दोनों से डाउनलोड करने के ऑप्शन आएंगे। आपका जो ठीक लगे कर लीजिए। मेरा मैक है तो मैंने मैक पर क्लिक किया और सेकंड ऑप्शन जो ओपन हुआ वो है फ्री डाउनलोडिंग का और एप्पल का साइन बना हुआ है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आपका जो डाउनलोडिंग फॉर्मेट है, जो बेसिकली software का डाउनलोडिंग है, वो स्टार्ट हो जाएगा। जब तक ये इंस्टॉल होता है तब तक मैं इस इस प्लेयर के बारे में आपको बता देता हूँ। ये सिर्फ मिरर कास्टिंग का software नहीं है, इसके ज़रिए आप बहुत कुछ कर सकते हैं। 5K player के ज़रिए आप 5K player के ज़रिए आप 4K video recording कर सकते हैं, इवन डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसको VR के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप मल्टीपल जो आपके एप्पल प्रोडक्ट्स है उसके साथ में आप इसको मिरर कास्टिंग कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसके अंदर वीडियो एडिटिंग तक कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मेरी तरह आप भी यूट्यूबर हैं तो आपको एडिटर की ज़रूरत पड़ती होगी, वीडियो एडिटर की ज़रूरत पड़ती होगी, वो भी आप इसके साथ कर सकते हैं। एनीवेज, तो जैसे ही आपका software इंस्टॉल होगा तो वो उसको वेरीफाई करता है। मैं इसको वेरीफाई करके आपको दिखाता हूँ। आई इवन एक्चुअली मैं इसको ऑलरेडी यूज़ कर रहा हूँ काफ़ी टाइम से। सो मैं सिर्फ जो भी आपको दिखा रहा हूँ वो आपको सैम्पल के लिए दिखा रहा हूँ। सो uh, मेरा ये जो software है मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है और इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले जो इसने मेरे से मांगा था वो था ईमेल आईडी और पासवर्ड। आपको इसमें बेसिकली साइन अप करना पड़ेगा ताकि आपको वो आपकी ऑफिशियल ईमेल आईडी पर आपको licence ki भेज सके। जी हाँ, जिसको मैं आगे आपको दिखाने वाला हूँ। मेरा ये software जो है वो वेरीफाई हो चुका है, it means कि ये री इंस्टॉल हो चुका है। और अब मैं आपको अपना ईमेल आईडी दिखाने वाला हूँ जहाँ पर मुझे जब भी मेरा 5K player सबसे पहली बार मैंने किया था उसके बाद वो मेरे से साइन अप करने के लिए बोलता है। साइन अप करने के बाद आपको ईमेल आईडी पर आपका licence ki भेजा जाता है। ये सब बेसिकली आने से पहले आपको साइन अप करना पड़ता है जो आप अभी देख रहे हैं। तो मैं आपको ये सब दिखाने से पहले सबसे पहले अपना ईमेल में लेके चलता हूँ।
जहाँ पर इस software के थ्रू मेरे पास एक लाइसेंस की आया था। टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं आपको लाइसेंस की नहीं दिखा सकता हूँ क्योंकि शायद मुझे पता नहीं है कि उससे एक ही डिवाइस काम करेगा या बाकी भी, बट मैं आपको वो मेल ज़रूर दिखाता हूँ। सो जिसके ज़रिए मेरे पास वो लाइसेंस की आया था। तो ये इसके ऊपर बेसिकली मेरा लाइसेंस की है जो आप अभी देख रहे हैं, और इस तरह का आपके पास एक ऑप्शन आता है जहाँ पे आपको अपना लाइसेंस की डालना पड़ता है और रजिस्टर करना पड़ता है। जैसे आप उसको रजिस्टर कर देंगे तब आपके पास वो यूज़र इंटरफेस आएगा जो कि मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ। ये यहाँ पर आपका जो एयर प्ले ऑप्शन है, D L N A option है, वो आपको ऑन रखना है ताकि आपकी जो सर्विस है वो जो स्टेटस आप नीचे देख रहे होंगे आपको उसको ऑन कर देना है, रनिंग आ जाएगा। उसके बाद सिंपली आपको जो नेक्स्ट स्टेप करना है वो आपको जाना है अपने मोबाइल के स्क्रीन पर, और आप जैसे ही स्वाइप डाउन करते हैं तो आपके पास screen mirroring का ऑप्शन आता है, आप उसको क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आप देख रहे होंगे एप्पल macbook air मेरा लिखा हुआ आ रहा है, और जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ तो वो कनेक्ट हो गया है। अब इसके बाद आपको जो ठीक लगे आप वो इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। आप गेम खेलना चाहते हैं गेम खेलिए, नेटफ्लिक्स करना चाहते हैं नेटफ्लिक्स करती हैं। जेन्युइनली बताऊं तो मैंने इसका जो बेसिकली यूज़ किया है वो मेरा नेटफ्लिक्स ही है। मुझे
screen mirroring जो है मुझे वो केबल से करना ठीक नहीं लगता because in between sometime calls आ जाते हैं, समटाइम बैटरी डेड हो जाता है और काफ़ी सारे इश्यूज हैं। समटाइम आप नेटफ्लिक्स या कुछ भी करते करते आप लोगों को कोई भी सोशल मीडिया हैंडल यूज़ करना होता है, तो वो सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से मुझे केबल से जो screen mirroring है वो करना अच्छा नहीं लगता। I am sure कि अगर आपका इन बिटवीन कॉल आ जाता है तो आपका जो एक्सपीरियंस है नेटफ्लिक्स या गेमिंग या जो भी आप कर रहे हैं वो भी डिस्टर्ब होता है। और अगर आप दूर बैठकर देखना पसंद करते हैं तो इन बिटवीन अगर आपका कॉल आ गया तो वो आप वो भी एक तरह का डिस्टर्बिंग है कि आपको उठना पड़ता है, फ़ोन निकालना पड़ता है, जिसकी वजह से मैंने ये software ट्राई किया, रिसर्च किया कि कहाँ से कोई ऐसा software मिलेगा जिसके ज़रिए आप काफ़ी कुछ कर सकते हैं। चाहे तो आप screen mirroring करिए, नेटफ्लिक्स करिए, कोई शॉपिंग करिए, इनके अलावा आप चाहें तो म्यूज़िक सुन सकते हैं। म्यूज़िक नहीं सुनना आपको जो ठीक लगे, म्यूज़िक करने के बाद अगर आपको लगता है कि आप म्यूज़िक नहीं सुनना चाहते तो जो बेस्ट ऑप्शन है जो काफ़ी सारे गेमर्स को पसंद आएगा, इसके ज़रिए आप गेमिंग भी कर सकते हैं। इवन गेमिंग के अलावा भी काफ़ी सारे ऑप्शन है, फिर चाहे फाइल शेयरिंग हो, वीडियो एडिटिंग हो एंड ऑल दैट. आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से जो आपको जो ठीक लगे वो करिए। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा।
That's all for today guys, and I'm genuinely hoping you like this video. If you find it helpful, please hit the like button, subscribe to my channel, help me to grow myself, improve myself. और अगर आपके कोई सजेशन, सुझाव या फिर आपको मेरा कंटेंट देखना अच्छा लगता है तो कमेंट बॉक्स हमेशा की तरह आपके लिए बिल्कुल खाली पड़ा हुआ है। हम मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में कुछ नया सीखने, कुछ नया जानने के लिए। तब तक के लिए as I always said, keep it real, जैसे हो वैसे दिखो, and please follow me on Instagram for all my crazy updates. Enjoy.